कंजरवा मोर्ग पर खाद की दुकान में चोरों ने दर्वाजा तोड़ कर की चोरी मसीन समेत नगदी पर किया हासा सवसी जनपत के एकवना कस्बे के बाइपास कंजरवा मोर के पास की ये तस्वीरें जहां पर बीती रात चोरों ने एक खाद की दुकान में अपना धावा बोला और पीछे से लोहे के दर्वाजे को तोड़ते हुए चोर अंदर गुसे फिर गोदाम से दीवाल तोड़कर व मोर के पास का ये पूरा मामला है जहां पर चोरी की खटना को अंजाम दिया गया पीडित जब सुबह सबेरे अपना दुकान पर पहुचा तो उसे घटना की जानकारी हुई ऐसे में पीडित परिसान होठा यहां पर गल्ले को तोड़कर गल्ले में रखा हजार रुपे और और बलक बित्रन मशीन पर चोरों ने हास साप किया पीछे से दरवाजा तोड़कर दुकान के अंदर घुसे थे चोर जैपरकास गुपता कौन सी दुकान थी आपकी यह पेश्टिशाइट की ना सक खाद की दुरूबरक की दुकाने मारे बीटिद आख चोदी हुई है कैसे हुई है क्या गया है है अपको हमारा प्यूस मशीन और गल्ले में पांच छेजार रुपे और लेसंस तो कैसे आये ये पीछे के रास्ते से आया है पीछे का पर लगता हुआ है पुलिस को सूचना दी है हाँ सूचना हमने दे दी पुलिस को इकवना इलाके के कंजरवा मोर पर खाद भीज की दुकान में चोड़ी का मामला सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की जाज़ पर ताल में जुटी थानाचेत इकवना इलाके के कंजरवा मोर के पास इस्थित खाद उंबीज की दुकान में बीती रात चोदों ने धावा बोला और यहाँ पर दरवाजा तोड़ कर चोदी की घटना को अंजाम दिया गया जब इसकी सिकायत इकवना पुलिस सो की गई तो मोके पर पहुँचक उपने इछग ने यहाँ पर घटना अस्थल का जाजा लिया और जांक परताल की एकवना इलाके के कंजरवा मोर के पास की ये तसवीरें हैं जहाँ पर पहुँचकर पोलिस ने बारीकी से घटना अस्थल का निक्षड किया और लोगों से भी बात चीत की इकवना इलाके के कंजरवा मोर के पास बाजार निवासी इवक खाद युम बीज की दुकान चलाता है बीती रात जब वो दुकान बंद कर अपने घर चला गया तभी अग्याद चोरों के द्वारा दरवाजा तोड़ कर चोरी की खटा को अंजाम दिया गया जहां से कैस और खाद बेचने वाली मसीन पर चोरों ने हाथ साफ किया साथ ही गल्ले को तोड़ डाला पीछे के दरवाजा तोड़ कर चोर अंदर दाखिल हुए थे जिसके बाद दुकान के अंदर एक दीवाल भी चोरों ने तोड़ी जिसके बाद वो दुकान के अंदर तो बेस कर पाए जब इसकी जनकारी लोगों को ही तो मौके पर लोगों को जमाउडा लगा रहा इकवना इलाके के कंजलवा मौर के पास किये तस्वीरे हैं जहां पर बीती राथ चोड़ों ने इस घटा को अंजाम दिया और अगल बगल के रहने वाले को कोई जनकारी नहीं हुई जब आसपास के लोगों से बाचीत की गई तो पता चला कि ना तो इस दुकान के दाहने न कोई बाएं कोई भी परिवार नहीं रहता आएसे में चोड़ों ने निश्चिन तो होकर यहां पर चोड़ी की घटना को अंजाम दिया सबसे पहले चोड़ छट के सहारे पीछे आंगन में उते जिसके बाद उन्होंने लोहे का दर्वाजा तोड़ा और उसके बाद गोदाम से होते हुए दुकान के अंदर प्रवेश किया सब्सक्राइब करें के जृता है यहां पर पहुचकर गले के ताले को तोड़कर गले को उजार ले जिसमें फीर्त के हजारे रुपॉय को फेट हुए थे साथ ही खार बितर करने वाली मसीन को भी चोरों ने नहीं छोड़ा मौके पर पहुची पुलिस ने बारीकी से काफी दे तक जाज परताल की तस्वीरें सबसे तेज़ कबस्ताउस्ती चैनल पर आप देख पा रहे हैं इकोना इलाखे के कंजवा मोड के पास की हैं जहां पर भी तीदा चोरों ने चोरी की खटना को अंजाम दिया जाब देखो काउंटरों में लेकेगे हैं पूरा दर्लाव सही तो ठाई लेगे हैं बाठाव जालेगे पुरा दो रहेखब रहे हैं बाठाव ह 정도로 काई